Welcome, बहुत स्वागत है आपका। आज हम बात करेंगे sunken slab के विषय में। आपने देखा होगा छत पर अक्सर आपको इस प्रकार से गड्ढे नज़र आते हैं, एक बड़े बड़े स्क्वायर साइज के या फिर आयताकार साइज के आपको इस प्रकार के गड्ढे नज़र आते हैं। ये देख लीजिए, इस प्रकार के गड्ढे आपने देखे होंगे। इसके साइज क्या होना होने चाहिए, लंबाई चौड़ाई क्या होना चाहिए, ऊंचाई कितनी होनी चाहिए और इसके इफेक्ट क्या पड़ते हैं, साथ में वास्तु पर इसका क्या इफेक्ट होता है, हम इसकी बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो देखिए, ये जो गड्ढा छोड़ा जाता है छत पर, इसका नाम है sunken slab. ये sunk, सिंक और sunk सब शब्द से बना है sunken slab. इसकी साइज की बात करें हम, साइज इसमें महत्वपूर्ण होता है कि इसका साइज कहाँ, इसे कहाँ पर बनाना चाहिए। ये sunken slab मूल रूप से जो है आपको शौचालय और बाथरूम, ये दो चीज़ों के लिए बनाया जाता है। या तो आपका यहाँ पर शौचालय का निर्माण होगा या फिर बाथरूम का निर्माण होगा। कभी-कभी लोग इसे रसोई निर्माण के लिए भी कभी-कभी बना देते हैं, हालांकि वहाँ पर इसकी आवश्यकता नहीं है। वहाँ पे जो sunken slab बनाया जाता है बहुत ही छोटा बनाया जाता है रसोई में, लेकिन आपको बाथरूम और लेटरिन शौचालय दोनों यदि साथ में बनाना हो तो इसका साइज बड़ा रखा जाता है। कितना बड़ा रख सकते हैं? ऐसे तो स्टैंडर्ड साइज लोग जो चार फीट की चौड़ाई, लंबाई चौड़ाई की बात करें तो इसमें ये देख लीजिए, मैं यहाँ मार्क करता हूँ, यहाँ से यहाँ तक की चौड़ाई चार फीट लगभग रखी जाती है स्टैंडर्ड घर में, और लंबाई आठ से दस फीट, आठ से दस फीट इसकी लंबाई रखी जाती है। ये निर्भर करता है कि आप शौचालय और बाथरूम कितना बड़ा साइज का बना रहे हैं या छोटा साइज का बना रहे हैं, ये इस पर भी निर्भर करता है। ये घर में कितने संख्या में होंगे तो आपके जितने नंबर्स ऑफ फ्लैट होंगे उसके अनु-, अनुसार इसकी संख्या आपकी कम और अधिक हो सकती है। इसमें सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है इसका हाइट। हाइट कहने का अर्थ है कि इसकी ऊंचाई मोटाई कितनी होनी चाहिए। आइए हम दूसरे पिक्चर में समझते हैं कि इसकी मोटाई हाइट कितनी होनी चाहिए। आइए इसमें देखते हैं इस पिक्चर में। तो जैसा कि देख पा यहाँ से यहाँ तक की जो ऊंचाई दिख रही है तो ये आठ से लेकर बारह इंच ये स्टैंडर्ड दिया था। हालांकि कुछ जगह पर लोग इससे अधिक भी देते हैं, लेकिन इसका स्टैंडर्ड माना गया है दो सौ एम एम से लेकर तीन सौ एम एम तक। जब इसको आप इंच में कन्वर्ट करते हैं तो ये हो जाता है आठ से लेकर बारह इंच। बारह इंच कहने का अर्थ होता है एक फीट तक, आठ इंच। और तो कब इसकी ऊंचाई या मोटाई कितनी रखनी ये निर्भर करता है आप ऊपर में क्या-क्या चीज़ का निर्माण करना चाह रहे हैं। यदि सिर्फ आपको बाथरूम का निर्माण करना हो तो इसकी ऊंचाई आठ इंच काफ़ी होती है। क्योंकि जब बाथरूम का आप निर्माण करते हैं तो इसको आइए हम दूसरे पिक्चर में समझते हैं कि किस प्रकार से इसमें देख लीजिए। जैसा कि ये तो शौचालय का था, इस पिक्चर में हम समझने का प्रयास करते हैं। इसमें ये जो है ये इसका ग्राउंड लेवल है। ये छत पर छत पर का ग्राउंड लेवल इसमें, ये छत पर का ग्राउंड लेवल है, ये जो मैं मार्क कर पा रहा हूँ इसमें, इसे मैं रेड से मार्क कर देता हूँ यहाँ पर, ये इसका ग्राउंड लेवल है। इसके नीचे इसकी ऊंचाई दी जाती है। ये sunken slab जो इस जो ढाला जाता है sunken slab, ये जो है आपको आठ इंच बाथरूम के लिए न्यूनतम आठ इंच रखा जाता है, या स्टैंडर्ड भी इसको बोल सकते हैं कि बाथरूम के लिए इसे आठ इंच रखा जाता है। लेकिन जब आपको इसमें शौचालय का भी निर्माण करना हो तो इसकी ऊंचाई थोड़ी सी अधिक रखी जाती है, खास करके आपको इंडियन स्टाइल वाला शौचालय यूज करना हो। यदि ये वेस्टर्न यूज करना है आपको तो वेस्टर्न जैसा कि इसमें ये लगा हुआ है तो ये आठ इंच भी काफ़ी है, क्योंकि नीचे में सिर्फ आपको इस जगह पर जो है आपको इसके ड्रेन सिस्टम का जो ये पाइप आपको बैठाना है, जितने भी ड्रेन सिस्टम आपके शौचालय के होते हैं या बाथरूम के या फिर अन्य आपके जैसे ये वॉश बेसिन है इसका ड्रेन सिस्टम, ये सारे ड्रेन सिस्टम लोग इसके अंदर से होकर एडजस्ट करते हैं और उसे बाहर निकालते हैं। तो ये आठ इंच इसके लिए काफ़ी होता है। लेकिन आप ये यदि इस जगह पर आप इंडियन शौचालय बैठाते हैं तो इंडियन शौचालय का जो सीट आता है वो सीट थोड़ा सा मोटा आता है, उसको एडजस्ट करने के लिए अधिक जगह की आवश्यकता होती है। तो ऐसे स्थिति में आपको जो है ये sunken slab की मोटाई जो है, जिस मोटाई की मैं बात कर रहा हूँ, इसे मैं इस पिक्चर को थोड़ा सा बड़ा करता हूँ तो स्पष्ट समझ में आएगा। इस मोटाई की, इस मोटाई को आपको 12 इंच रखना पड़ेगा यदि आप यहाँ पर इंडियन कल्चर वाला शौचालय सीट बैठाते हैं। तो 12 इंच रखने से क्या होगा कि 12 इंच या आपको अधिक भी रखना पड़ सकता है, ये निर्भर करेगा शौचालय सीट की साइज के अनुसार। यदि शौचालय सीट बहुत बड़ा साइज का है तो आपको 12 इंच से अधिक यहाँ पर गड्ढा रखना पड़ सकता है, नहीं तो न्यूनतम आपको 12 इंच का गड्ढा रखने पर ये बिल्कुल सही एडजस्ट हो जाएगा। तो आप समझ गए होंगे कि इसका sunken slab का साइज क्या रखा जाता है, लंबाई चौड़ाई ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपने किस साइज का शौचालय और बाथरूम बनाना है, और इसकी ऊंचाई निर्भर करती है कि आपको सिर्फ बाथरूम बनाना है या शौचालय बनाना है या फिर कौन सा स्टाइल का आपको इसमें वेस्टर्न सीट बैठाना है या इंडियन सीट बैठाना है। आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में, धन्यवाद।